दिलीदे मुखमंती अर्वीन केश्डिवाल दा कहना है कि सुप्रीम कोट ने मैंनू चोना दे पर चार दली इक्की दिना दास समा देता सी पर तो मैं वापस ती हाड जेल दावांगा मैंनू नहीं पता कि इस वारे ही लोग मैंनू किना समा जेल दे वच रखनगे पर मेरे हॉंसले बुलाद दान उना ने मैंनू चुपकरोन दी कोशिच की ती पर मैंनू नहीं पता कि इह लोग की चौन दे साथ तो जेल जो वापस ओन तो बाद मैं हर माँ आते पैर नू हर मही ने एक हजार उपए देना शुरू करागा रसीम के शिवाल फिरतों सुरंडर करन्दे ले जारेने सु दो जून नू फिरतों जड़ा की ती हार चेल दे में तो जानेगे पारोना के हाए कि मेरे हौसले बुलागध हाँ नमस्कार माननिय सुप्रीम कोट ने मुझे चुनाव प्रचार करने के लिए 21 दिन की महलत दी थी कल 21 दिन पूरे हो रहे हैं परसों मुझे सरंडर करना है परसों वापस में तिहार जेल चला जाऊँगा मुझे नहीं पता ये लोग इस बार कब तक मुझे जेल में रखेंगे पर मेरे हौसले बुलंद है देश को तानाशाही से बचाने के लिए जेल जा रहा हूँ इसका मुझे फक्र है इन्होंने मुझे कई तरह से तोड़ने की कोशिश की जुकाने की कोशिश की मुझे चुक करने की कोशिश की लेकिन ये सफल नहीं हुए जब मैं अभी जेल में था तो इन्होंने कई तरह से मुझे परताडित किया इन्होंने मेरी दवाईयां रोक दी मैं 20 साल से serious diabetes यानि शुगर का मरीज हूँ पिछले 10 साल से मुझे रोज insulin के injection लगते हैं रोज मेरे पेट में 4 बार injection लगते हैं जेल में इन्होंने कई दिन मेरे insulin के injection बंद कर दिये मेरी शुगर 300 सवा 300 तक पहुँच गई इतने दिन तक शुगर इतनी हाई रहे तो kidney और liver खराब हो जाते हैं पता नहीं ये लोग क्या चाहते थे इन्होंने ऐसा क्यों किया जेल में मैं 50 दिन था इन 50 दिनों में मेरा 6 kg वजन कम हो गया जब मैं जेल गया तब मेरा वजन 70 kg था आज 64 kg है जेल से छूटने के बाद भी वजन नहीं बढ़ रहा डॉक्टर कह रहे हैं कि ये शेरीर में किसी बड़ी बिमारी का भी संकेत हो सकता है कई टेस्ट करवाने की जरूरत है मेरे यूरिन में भी किटोन लेवल बहुत ज्यादा हो गया है परसो मैं सरंडर करूँगा सरंडर करने के लिए लगबग दोपहर तीन बज़े अपने घर से निकलूँगा हो सकता है ये इस बर मुझे और ज्यादा प्रताडित करें लेकिन मैं जुकूँगा नहीं आप अपना ख्याल रखना मुझे जेल में आपकी बहुत चिंता रहती है आप खुश रहेंगे तो आपका केजरी वाल भी खुश रहेगा मैं बेशक आपके बीच नहीं होंगा लेकिन आप चिंता मत करना आपके सारे काम चलते रहेंगे मैं चाहे जहां रहूं अंदर रहूं, बाहर रहूं दिली के काम नहीं रुकने दूँगा आपकी फ्री बिजली मोहला क्लिनिक, अस्पताल फ्री दवाईया, इलाज महिलाओं के लिए फ्री बस यात्रा 24 घंटे बिजली और भी सारे काम चलते रहेंगे और लोट के हर मा बहन को हर महीने हजार उपे देने के भी शुरुआत करूँगा मैंने हमेशा आपके परिवार का बेटा बनके अपना फर्ज निभाया है आज मैं अपने परिवार के लिए आपसे कुछ मांगना चाहता हूँ मेरे माता पिता बहुत मेरे मां बहुत बिमार रहती है मुझे जेल में उनकी बहुत चिंता रहती है मेरे पीछे से मेरे माता पिता का ख्याल रखना उनके लिए दुआ करना भगवान से प्रार्थना करना दुआ में बड़ी ताकत होती है आप मेरी मा के लिए रोज प्रार्थना करेंगे तो वो जरूर स्वस्थ रहेंगी मेरी पत्नी सुनीता बहुत मजबूत हैं उन्होंने जिन्दिगी के हर मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया है जब मुश्किल वक्त आता है तो पूरा परिवार एक जुटो जाता है यदि मेरे प्रान भी चले जाएं तो गम मत करना आपकी प्राथनाओं की वज़े से ही आज मैं जिन्दा हूँ और आगे भी आपका आशिरवाद मेरी रक्षा करेगा अंत में बस ये कहना चाहता हूँ भगवान ने चाहा तो आपका ये बेटा बहुत जल्द वापस आएगा